आज में तही डाल के मिक्स्ट वेजटेबल बनाने वाली हूँ यह साउथ में बहुत ही फेमस है इसको आप यह बोलते हैं इसके लिए मैंने ड्रम स्टिक लिया है आलू लिया है मटर लिया है यह जिमिकन लिया है जुकनी लिया है यह सीताफल गाजर बीन्स यह सब विजटेबल बिला के मैं बनाने वाली हूँ पहले मैंने इस सब को धो के अच्छी तर से काट के रख लिया है आप हम पैन रख लेंगे इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेती हूँ और हम यह सारे विजटेबल एक एक करके इसमें डाल लेंगे आप हम आप हम आप हम आप हम आप लेंगे हल्दी पौडर डाल देंगे और स्वाद अनसर इसमें नमक डाल देंगे थोड़ा सा और पानी डाल देंगे अब इसे कवर करके दीमी आज में 10 मिनिट स्कूप करेंगे तांच मिनिट हो गया है फोल के देखते हैं वाव हमारे वेजटेबल सब अस्थी तरह से ज्याई हो रहा है अगर अभी पका नहीं है इसको और भी हम बंद करके सिम्मेर में 7 मिनिट और पका लेंगे बाइद टाइम हम क्या करेंगे इस वेजटेबल के लिए मैंने आदा नारियल एक नारियल फोड के उसमें से आदा नारियल ले लिया था उसको छोटा-छोटे तुकड़े कर लिए और यह 9 हरी मिर्च इनको हम अच्छी तरसे पीस के आ जाएंगे अभी एकसर जार देखे अभी 10 मिनिट के बाद में ओपन करके देख रही हूं वेजटेबल सब हमारा अच्छी तरसे कुको हुआ है और मैंने नारियल को अच्छी तरसे पीस के आ गई हूँ अब यह नारियल इसमें डाल है थोड़ा सा इसमें पानी मिला के अच्छी तरसे शेह लाएंगे अभी हम इसमें इतने कड़ी पते को अच्छी तरसे तोड़ के इसमें मिला देंगे अच्छी को सुचप कर देंगे अच्छी तरसे मिला देश्ट पानी मिला देश्ट प्रणाओ जाएंगे मैंने यहां दही लिया हुआ है अब इसमें से चार मैंने दही का समझ लिया आप आदा कप दही डाल दिया है इसको हिला देंगे इची तरह से और भी उपर से कड़ी पता डाले कड़ी पता इसमें बहुत ही मस्त है जरूर कड़ी पता बहुत ज़्यादा डालना चाहिए पता बहुत है पता डालना चाहिए हमेज में जम गया है नारियल का तेल या कम से कम एक टेबल स्पून से भी ज्यादा नारियल का तेल डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से खिला देंगे हमारा मिक्स्ट दही वाला वेजटेबल जिसको हम साउत में अवियल बोलते हैं तैयार है आप ने ऐसे इस चब बे स्टेप इसको बना के देखिए और बहुत ही तेस्टी है सारे वेजटेबल साथ-8 वेजटेबल इसमें मिल गए हैं तो इसको कैसे सर्व करते हैं मैं बतात आप यार को झाल झाल झाल